Hello dear friends, welcome back to my channel. कैसे हैं फ्रेंड्स आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए बिल्कुल न्यू आइडिया लेके आई हूँ। तो आज के वीडियो में हम बनाएंगे डोरमेट, Floor mat, mat. आप इस ट्रिक से जो है कुछ भी बना सकते हैं और बहुत ही मुलायम सा बन के रेडी होगा। मशीन वॉशेबल है, वाटर प्रूफ है और इतना मुलायम है, इतना गुदगुदा सा है ना कि देखने के बाद तो आप इसको ज़रूर बनाएंगे। तो किसी भी देखिए पुराने कपड़े से आप इसको बना सकते हैं। आपके पास पुराना कपड़ा है जो बिल्कुल बेकार हो चुका है तो उसी से हम बनाएंगे इसको। तो आपके पास फ्रेंड्स देखिए कोई पुराना लोवर है तो आप उससे बना सकते हैं। तो ये मेरे पास है एक लोवर जो बहुत ही पुराना हो गया है, इसका कलर भी जा चुका है और इसकी जो लास्टिक है वो ख़राब हो चुकी है। आपके पास लोवर है तो लोवर से बना लीजिए, बच्चों के गर्म कपड़ों से बना लीजिए। इस तरीके का कोई स्वेटर है मुलायम वाला तो उससे भी आप इसको बना सकते हैं। गर्म कपड़े से बनाएंगे तो मुलायम और देखिए सर्दियों के लिए तो बहुत ही काम आने वाला आइडिया है। तो सबसे पहले तो हमको लेना है एक प्लास्टिक की बोरी, या फिर आप देखिए कुरियर में आने वाले प्लास्टिक बैग भी इस पर यूज कर सकते हैं। 18 इंच मैंने इसकी चौड़ाई रखी है और 28 इंच मैंने ये जो बोरी है उसकी लंबाई रखी है। तो देखिए बड़ा छोटा साइज यहाँ पे आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, पर मैं जिस साइज पे बना रही हूँ वो परफेक्ट साइज है डोरमेट का। तो ये देखिए, तो इस साइज पे बनाएंगे। अब आपके पास कोई देखिए पुराना कपड़ा है, शॉल है, कंबल है या फिर कोई पैंट का कपड़ा है तो उसको भी कट कर लीजिए। तो मेरे पास देखिए कंबल का कपड़ा है तो उसको मैं कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने प्लास्टिक की बोरी नीचे रखना है। फिर देखिए कंबल के कपड़े को या पैंट के कपड़े को हम रखेंगे जो भी है आपके पास। और फिर यहाँ पे देखिए साड़ी का कपड़ा भी हम कट कर लेंगे। और तीनों चीज़ों को देखिए इस तरीके से बराबर से रखना है। नीचे बोरी, बीच में मैंने कंबल के कपड़े को रखा है और ऊपर मैंने साड़ी का कपड़ा रखा है। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैं तीनों चीज़ों को पिनअप कर रही हूँ वैसे हम पिनअप कर लेंगे, या फिर आप देखिए कच्ची सिलाई भी लगा सकते हैं। और आज का ये जो डोरमेट है वो बिना पाइपिंग के हम बनाएंगे, तो इसमें देखिए कोई भी पाइपिंग वगैरह की आपको बिल्कुल भी झंझट नहीं रहेगी फ्रेंड्स। अब यहाँ पे देखिए जो चारों कोने हैं ना, वहाँ पे यहाँ पे हमको हल्की सी देखिए आधा इंच पे गोलाई देना है। जो चारों जो कोने हैं ये वहाँ पे इस तरीके से हल्की देखिए गोलाई हम देंगे और बिल्कुल न्यू ट्रिक से हम इसको बनाएंगे। तो चारों कॉर्नर पे, चारों जो कोने हैं वहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने चौक से आधा इंच का गोलाई देके इस तरीके से निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हमको देखिए थोड़ी सी जगह बीच पे छोड़ना है, पाँच से छः इंच जगह हम छोड़ेंगे। और ये जो हमने निशान लगाए हैं तो उनके ऊपर से देखिए इस तरीके से किनारों पे हल्की सी गोलाई दे के हमको, जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए किनारों पे हल्की सी गोलाई हमको देना है और सिलाई लगाना है। बहुत ही आसान है। और ये जो डोरमेट या पायदान हम बनाने वाले हैं तो इसको हम बिना पाइपिंग के बनाएंगे, कोई भी पाइपिंग वगैरह की झंझट नहीं है, जिससे कि आप देखिए किसी भी नॉर्मल सिलाई मशीन पे आप इसको बना सकते हैं।
तो ये देखिए इस तरीके से जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ, चारों कॉर्नर पे मैंने हल्की हल्की देखिए गोलाई दी है। तो इसी तरीके से हम चारों तरफ देखिए किनारों पे गोलाई दे के सिलाई लगाएंगे और बीच में मैंने चार से पाँच इंच जगह छोड़ी है। अब ये जो हमने देखिए किनारों पे जो सिलाइयाँ लगाई है तो हम इस तरीके से देखिए थोड़ा-थोड़ा कट कर देंगे और इस तरीके से जब आप देखिए इसको रेडी करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से ये आपका रेडी होगा। अब ये जो मैंने थोड़ी सी जगह छोड़ी थी वहाँ से इसको हम पलट लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से इसको हम पलट लेंगे और अच्छे से देखिए सीधा कर लेंगे हम। तो ये देखिए फ्रेंड्स इसकी जो किनारे हैं बहुत ही अच्छे से देखिए राउंड थोड़ा सा यहाँ पे शेप आया है इनका। तो इसी तरीके से बनाइएगा तो बहुत ही प्यारा सा लुक आएगा इसका। ये देखिए अब ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये रेडी हो गया है। तो इसी तरीके से हमको इसको रेडी करना है पलट के। अब ये जो देखिए थोड़ी सी जगह जो हमने पलटने के लिए छोड़ी थी तो वहाँ से कपड़ों को इस तरीके से हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई इस तरीके से देखिए चारों तरफ हम पूरा इस पर सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि जो किनारों की जो सिलाइयाँ हैं वो अच्छी तरीके से बैठ जाएंगी। तो इसी तरीके से सिलाई लगाइएगा। और इसको मैं देखिए बिना पाइपिंग के बनाऊंगी। बहुत से लोग की ना फ्रेंड्स पाइपिंग पे देखिए मशीन नहीं चलती है, तो जिन लोग के साथ ये दिक्कत होती है ना तो वो इस तरीके से आप देखिए पायदान, डोरमेट, मेट, चटाई कुछ भी बना सकते हैं इस न्यू ट्रिक से। इसमें कोई भी देखिए पाइपिंग वगैरह की झंझट नहीं है और बहुत ही जल्दी ये आपका बन के भी रेडी हो जाता है। और बिल्कुल न्यू ट्रिक से हम इसको बनाएंगे जिससे कि बहुत ही मुलायम सा ये बन के रेडी होगा। आप इसको मेट के जैसे यूज कर सकते हैं, door mat के जैसे यूज कर सकते हैं, किचन mat बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं। अब ये देखिए मैंने इसके चारों तरफ से सिलाई लगा लिया। अब इसके बीच बीच पे भी हम एक दो सिलाई लगा देंगे जिससे कि जो तीनों कपड़े हैं वो आपस में देखिए अच्छे से अटैच हो जाएंगे। तो मैंने एक सिलाई लगाई है, आप दो तीन सिलाई लगा लीजिएगा और बहुत ही फिनिशिंग से ये हमारा रेडी हुआ है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये रेडी हो गया है। तो इसी तरीके से हमको एक सिंगल पीस रेडी करना है, इसमें कोई भी पाइपिंग नहीं लगेगी हमारी, बहुत ही फिनिशिंग से बन के रेडी होगा। अब देखिए एक तरफ मैंने आधा आधा इंच का गैप देके मैंने कुछ पाँच से छः लाइनें खींची हैं। तो वैसे ही हम दूसरी तरफ भी लाइनें पहले खींच लेंगे और दोनों तरफ देखिए हमको ना बराबर से लाइनों को खींचना है। अब आप चाहें तो बीच पे भी इस तरीके से देखिए ये जो मैंने लाइनें जो खींची है, पहले साइडों पे हम देखिए यहाँ पे पट्टियाँ जोड़ के पहले रेडी करेंगे, फिर बचेगा कपड़ा तो हम बीच पे जोड़ लेंगे। और मैं इसको देखिए एक ही लोवर से बना रही हूँ और बीच में मैं आपको एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आप इसको बहुत ही कम कपड़े पे बना के रेडी कर सकते हैं और ज़्यादा कटिंग वगैरह में भी आपको टाइम देखिए आपका नहीं लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब लोवर लेते हैं और ये देखिए लोवर या फिर जो भी गर्म कपड़ा है आपके पास आप उसको ले लीजिएगा।
तो ये देखिए, अब लोअर पे पहले नीचे का जो मोटा वाला जो कपड़ा था उसको मैंने कट कर दिया है और इसकी जो सिलाइयाँ हैं उसको हम खोल लेंगे। और वीडियो को फ्रेंड्स पूरा लास्ट तक देखिएगा, वीडियो आपके बहुत काम आएगा। तो ये जो जेब वगैरह है फ्रेंड्स, इनको भी देखिए हम पूरा यूज करेंगे। और इससे जो चेन वगैरह भी निकलती है तो उसको भी आप रख लीजिएगा, कभी जैसे कुछ आप बनाएंगे तो आपके काम पड़ेगी। तो ये देखिए इस तरीके से पहले कटिंग करके कपड़े को इस तरीके से सीधा कर लेंगे और इस तरीके से पूरा इसको खोल के हम देखिए इस तरीके से पूरा रेडी करना है हमको। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आप जिस साइज पे देखिए डोरमेट की जो चौड़ाई है आपकी, उसके साइज पे आपको पट्टियाँ कट करनी है। तो लंबाई तो आप कम ज़्यादा रख सकते हैं, छोटी पट्टियाँ भी हम लगा लेंगे, पर यहाँ पे जो चौड़ाई है वो आपको यहाँ पे देखिए तीन इंच रखना है। ना तो तीन इंच से आपको ज़्यादा रखना है और ना ही तो आपको तीन इंच से कम रखना है। तो तीन इंच चौड़ी यहाँ पे देखिए हमको पट्टियाँ कट करनी है। और जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ फ्रेंड्स उसी तरीके से कटिंग करिएगा तो एक लोअर से आपकी बहुत सारी पट्टियाँ कट हो जाएंगी। ये देखिए पूरा जो कपड़ा है ना लोअर का, वो पूरा कपड़ा हम यूज करेंगे। जिधर से भी आपकी पट्टियाँ कट होती हैं आपको पूरे कपड़े से पट्टियों को इस तरीके से कट कर लेना है। एक भी जो कपड़ा है उसको देखिए हम बेकार पे नहीं फेंकेंगे। तो इस तरीके से जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ वैसे ही हमको कटिंग करना है। और तीन इंच चौड़ी पट्टी हम कट करेंगे। छोटी बड़ी पट्टी तो देखिए हम छोटी पट्टियाँ भी यूज कर लेंगे, पर चौड़ाई हमको यहाँ पे तीन इंच ही रखना है इसकी। ये देखिए तो यहाँ पे जैसे मैं ये कुछ मैंने पट्टियाँ जैसे कट करी हैं वैसे ही देखिए हमको पूरे लोअर से या जो भी आपके पास गर्म कपड़ा है, बच्चों के जो कपड़े हैं उनसे भी आप इसको बना सकते हैं। तो तीन तीन इंच चौड़ी यहाँ पे लंबी लंबी पट्टियाँ देखिए हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स एक लोअर से जितनी भी पट्टियाँ मेरी कट हुई हैं मैंने पूरी कटिंग कर ली है। तो पहले हम इनको देखिए जोड़ लेते हैं और फिर मैं बीच में आपको इसको भरने के लिए कुछ ट्रिक बताऊंगी जिससे कि बहुत ही जल्दी आपका ये डोरमेट या Floor mat मेट आप जो भी बनाएंगे वो आपका बनके रेडी हो जाएगा। अब ये देखिए फ्रेंड्स ये जो पट्टियाँ हमने कट की हैं तो उनको इस तरीके से देखिए पहले हमको लेना है। और ये देखिए अंदर का जो कपड़ा है ऊनी वाला उसको इस तरीके से ऊपर की तरफ रखेंगे, ये देखिए। और इस तरीके से सिलाइयाँ हमको लगाना है किनारे किनारे पे। तो ये देखिए फ्रेंड्स जो अंदर वाला जो कपड़ा था उसको मैंने सीधा करके इस तरीके से रखा है, जिससे कि ये हमारा बहुत ही गर्म सा और मुलायम सा बन के रेडी होगा। जो लोअर के जो ऊपर तरफ जो कपड़ा रहता है सीधे पे वो तो एकदम फिसलने वाला और चिकना रहता है, तो ये उल्टा करके इस तरीके से लगाएंगे। अंदर की तरफ का जो कपड़ा होता है वो बहुत ही देखिए मुलायम सा होता है। तो एक पट्टी मैंने जोड़ ली और देखिए सिंगल सिंगल पट्टियां हैं तो सिलाई लगाने में भी बहुत ही आसानी होती है। देखिए सुई वगैरह बिल्कुल भी नहीं टूटती है, आसानी से आपकी सिलाइयाँ लग जाती है। और किनारों पे देखिए हमको पक्की सिलाई लगाना है, या आप चाहें तो देखिए डबल सिलाई भी लगा सकते हैं, जिससे कि आपका ये बहुत ही मजबूत बन के रेडी होगा।
तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने ये दो तीन पट्टियाँ जोड़ के रेडी की है, वैसे ही हम बहुत सारी पट्टियाँ दोनों तरफ जोड़ लेंगे पहले तो। और छोटी पट्टियाँ भी हैं आपके पास तो देखिए आप उनको भी यहाँ पे इस तरीके से जैसे मैं जोड़ रही हूँ ना, तो वैसे इस तरीके से रख के आप उनको जोड़ के रेडी कर लीजिएगा। ये देखिए छोटी पट्टियाँ भी आपकी यूज हो जाएंगी। बस आपको ध्यान रखना है कि जो पट्टी है आपकी उसको आपकी चौड़ाई को कम नहीं करना है। तीन इंच चौड़ी ही पट्टी हम कट करेंगे, जिससे कि जब हम इसकी कटिंग करेंगे ना तो बहुत ही मुलायम सा ये हमारा डोरमेट, Floor mat आप जो भी बनाना चाहते हैं बन के ये आपका रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बस सिंपल सिंपल आपको सिलाई लगानी है और कुछ भी नहीं करना है। और दो तीन घंटे के अंदर आप इस तरीके का डोरमेट, पायदान, मेट, चटाई कुछ भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही जल्दी ये बनके रेडी हो जाता है। तो ये देखिए मैंने तीन चार पट्टियाँ जोड़ ली हैं। अब जैसे देखिए एक तरफ मैंने जोड़ के रेडी किया है, वैसे ही हम दूसरी तरफ भी जोड़ के रेडी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ ना हम पट्टियों को बराबर से जोड़ते जाएंगे, जिससे कि जितनी भी पट्टियां हैं हमारे पास तो बराबर से दोनों तरफ हमारा ये रेडी हो जाएगा पहले तो। और फिर बीच पे जितनी जगह भी हमारी खाली बचेगी तो उसको आप चाहें तो एक दूसरे लोवर से उसको भी फिनिश कर सकते हैं जोड़ के पट्टियों को। नहीं तो फिर मैं एक ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आप उस ट्रिक का यूज भी आप कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले मैं इस तरफ भी सारी पट्टियों को जोड़ लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे रेडी हुआ है। और फ्रेंड्स, यदि देखिए आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप देखिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और मेरे चैनल पे देखिए डोरमेट के, पायदान के बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस हैं, तो आप चैनल पे जाके उनको देखिएगा। उनको भी मैंने कुछ न्यू ट्रिक से अलग तरीके से उनको बनाया है, तो वो भी आपको ना बहुत ही पसंद आएंगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उन वीडियो को भी जाके देखिएगा, वो ट्रिक भी आपको बहुत काम आने वाली हैं। तो इस तरीके से देखिए ये जो डोरमेट हम बना रहे हैं तो इसको हम बिना पाइपिंग के बना रहे हैं और इस पे हम ना सिंगल सिंगल पट्टियाँ लगा रहे हैं, जिससे कि देखिए जिनकी जो सिंपल सिलाई मशीन है ना उस पे आप इसको बना सकते हैं। जब हम डबल पट्टी लगाते हैं ना फ्रेंड्स, तो बहुत से लोगों की जो सिलाई मशीन है वो नहीं चल पाती है। तो इस तरीके से आप सिंगल सिंगल पट्टियों से भी बहुत ही प्यारा सा डोरमेट आप या Floor mat, चटाई आप देखिए कुछ भी बना सकते हैं इस ट्रिक से। तो इस तरीके से हम देखिए सिंपल सिंपल पट्टियों को हमको जोड़ना है और बहुत ही आसान है और दो तीन घंटे पे आपका ये बन के रेडी हो जाएगा।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये दूसरी वाली पट्टी भी हम जोड़ लेंगे। और छोटी-छोटी कपड़े हैं आपके पास, छोटी-छोटी यदि पट्टियाँ भी हैं, बच्चों के कपड़े हैं बहुत सारे इकट्ठे हो गए हैं, तो उनसे भी आप इसको बना सकते हैं। आप चाहें तो इसको अलग-अलग कलर पे भी बना सकते हैं, मल्टी कलर पे। और ये देखिए पीछे की तरफ भी बहुत ही फिनिशिंग से बन के रेडी होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना मुलायम सा बना है। अब ये देखिए बीच में थोड़ा सा मेरा ये बच गया है। आपके पास कोई और लोवर है या कोई गर्म कपड़ा है तो आप बीच पे पट्टियाँ जोड़ के इसको रेडी कर सकते हैं। अब मेरे पास तो एक ही लोवर था और ये देखिए वेलवेट का मेरे पास कपड़ा बचा हुआ है। तो पहले तो इस तरीके से जो बीच पे जितनी जगह हमारी बची हुई है ना, उससे देखिए चारों तरफ एक एक इंच बड़ा कपड़ा हमको कट करना है। तो इस तरीके से नाप लेंगे। और आपके पास देखिए वेलवेट का कपड़ा नहीं है तो कोई भी गर्म कपड़ा आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। किसी भी गर्म कपड़े से आप बीच में एक पट्टी यहाँ पे हमको लगाना है। आपके पास कोई देखिए टी शर्ट है, लेगी है तो उसका कपड़ा आप लगा सकते हैं। तो मैंने बीच में जो जगह हमारी छूटी थी उससे मैंने चारों तरफ देखिए एक एक इंच बड़ा कपड़ा मैंने कट किया है और अंदर की तरफ देखिए इस तरीके से फोल्ड करके हमको चारों तरफ से पिनअप करना है। पिनअप आप ज़रूर कर लीजिएगा या फिर आप देखिए कच्ची सिलाई लगा लीजिएगा। तो इस तरीके से देखिए हम फोल्ड करेंगे तो जो पट्टियों की जो सिलाइयाँ थी वो भी देखिए इस तरीके से बिल्कुल फिनिशिंग से हमारा ये रेडी हो जाएगा। अब किनारों पे भी मैंने फोल्ड करके पिनअप कर दिया है। इस तरफ भी हम साइडों पे भी देखिए पिनअप कर लेंगे इस तरीके से। अब ये देखिए इस तरफ से भी इस तरीके से फोल्ड करना है। तो बिल्कुल आसान तरीके से मैं इसको आपको बता रही हूँ, बहुत ही आसान है। और एक बार आप वीडियो को देख लेंगे तो फिर तो आप बिल्कुल आसान तरीके से इसको बना ही लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से चारों तरफ बस हमको देखिए पिनअप करते जाना है। और आपके पास पिन नहीं है तो आप पहले एक बार देखिए लंबी लंबी सिलाइयाँ लगा लीजिएगा और ये जो किनारे हैं उनको अच्छी तरीके से इस तरीके से फोल्ड करिएगा, जिससे कि देखिए बीच सेंटर पे ना फिनिशिंग अच्छी आनी चाहिए। तो ये देखिए मैंने बहुत ही अच्छे से इसको फोल्ड कर लिया है और पिनअप भी कर लिया है। अब ये देखिए फ्रेंड्स जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ वैसे ही सिलाई लगाना है। ये देखिए एक तरफ किनारे से हमको सिलाई लगाते स्टार्ट करना है, पिन को खोलते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे बिल्कुल किनारे किनारे पे। तो इस तरीके से जब आप बनाएंगे तो बहुत ही आसान तरीके से ये बन जाएगा और बिल्कुल भी पाइपिंग वगैरह की कोई भी झंझट नहीं है इस पर। बहुत ही फिनिशिंग से बनेगा और बिल्कुल नए तरीके से मैं इसको बना रही हूँ। ये देखिए तो पिन को खोलते जाएंगे और इस तरीके से देखिए ये जो हमारी जो पट्टियों की जो सिलाइयाँ थी उसके ऊपर मैंने ये वेलवेट के कपड़े को रखा है, जिससे कि जो पट्टियों का जो जोड़ था वो भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो कोई भी धागे वगैरह कुछ भी आपका इस पर नहीं निकलेगा, बहुत ही फिनिशिंग से बन के ये रेडी होने वाला है। तो देखिए एक तरफ से मैंने सिलाई लगा के दूसरी तरफ मैंने सिलाई लगा के इसको ख़त्म कर दिया और एक तरफ देखिए हमने सिलाई नहीं लगाई है। अब यहाँ पे तीन तीन इंच चौड़ी यहाँ पे लंबी लंबी पट्टियाँ हमको, जैसे मैं देखिए निशान लगा रही हूँ वैसे हमको निशान लगाना है। तीन तीन इंच मैंने यहाँ पे चौड़ी ये जो लाइनें खींची हैं इस तरीके से। तो आपकी जितनी लाइनें आती हैं आप उस तरीके से इसको लाइनें बना लीजिएगा। और नीचे की तरफ ये देखिए एक तरफ मैंने खुला रखा है। अब ये जो सिलाई, ये जो हमने निशान लगाए हैं ना फ्रेंड्स, उनके ऊपर हमको सिलाइयाँ लगानी हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मशीन को इस तरीके से रखेंगे, ये जो, और इस तरीके से देखिए सिलाई लगा के यहाँ पे हमको सिलाई को ख़त्म कर देना है। ये देखिए तो ये जितने भी निशान मैंने लगाए थे तीन तीन इंच का गैप दे के, तो बस उन्हीं के ऊपर ये देखिए कपड़े को अच्छे से फैला के हमको सिलाई लगाना है, जिससे कि देखिए कोई भी सिलवटें वगैरह नहीं आनी चाहिए इस पर। तो इस तरीके से फैला के कपड़े को जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ वैसे ही हमको सिलाई लगाते जाना है। ये देखिए तो पाँच से छः सिलाई हमको यहाँ पे लगानी है, बहुत ही सिंपल है, आप आराम से लगा लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स पहले इस पे पूरा सिलाई हम लगा लेते हैं। और आपके पास फ्रेंड्स देखिए यदि कतरन है, साड़ी है, दुपट्टा है, बहुत से पुराने कपड़े हमारे पास होते हैं जिनका कोई देखिए यूज नहीं होता है, तो आप उनको यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने सिलाइयाँ लगा ली और एक तरफ मैंने देखिए खुला छोड़ा है इसको। अब जो भी धागे वगैरह हैं उनको कट कर लीजिए। अब आपके पास फ्रेंड्स देखिए जो भी साड़ी है, दुपट्टा है, कतरन है, तो आप उसको यूज कर सकते हैं। तो मेरे पास थोड़ी सी देखिए कपड़ों से बची हुई कतरन है। जब हम कुछ बनाते हैं तो छोटे-छोटे कपड़े देखिए बच जाते हैं, तो उन्हीं का यूज करेंगे। मुलायम से कपड़ों का हम यहाँ पे यूज करेंगे जिससे कि ये मुलायम सा बन के रेडी होगा। और एक कोई भी नुकीली चीज़ हमको रखना है जिससे कि देखिए हम जो कपड़े हैं उनको अंदर की तरफ खिसकाते जाएंगे। ये देखिए पहले इस तरीके से कपड़ों को डालेंगे और कोई भी नुकीली चीज़ से कपड़ों को आगे की तरफ इस तरीके से देखिए सेट करते जाना है। तो ये जो जितनी भी लाइनें हैं हमारी उनको इसी तरीके से देखिए भर के हम कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही आसान है। और यदि आपके पास कॉटन है तो आप कॉटन को भी इस पर भर भर सकते हैं। मेरे पास कॉटन नहीं थी तो मैं कतरन को ही भर लेती हूँ इसके अंदर। तो कतरन भी देखिए कतरन से भी मुलायम ही बन के रेडी होता है। बस हमको ध्यान रखना है कि देखिए मुलायम मुलायम कपड़े हमको इसके अंदर भरने हैं। तो इस तरीके से देखिए यदि आपके पास कोई फ्रॉक है बच्चों की नेट वाली, तो आप उसको भी इसके अंदर भर सकते हैं, तो बहुत ही मुलायम बनेगा उससे भी। नेट का जो कपड़ा होता है बहुत ही मुलायम होता है। कोई नेट का दुपट्टा है आपके पास तो उसको भी आप इसके अंदर भर सकते हैं। बहुत ही आसान है और पुराने कपड़ों से ही, बेकार के कपड़ों से ही आपका बन के रेडी हो जाएगा। तो सारी जो लाइनें थी वो मैंने भर के रेडी कर ली। अब ये देखिए, तो जहाँ से हमको सिलाई लगाना है ना, तो वहाँ से कपड़े को थोड़ा अंदर की तरफ हम देखिए भर देंगे, जिससे कि हमको सिलाई लगाते आसानी से बन जाएगी। अब कपड़े को थोड़ा सा देखिए अंदर की तरफ फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे पूरा। जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ ना फ्रेंड्स, वैसे पूरा नीचे की तरफ किनारे किनारे पे हम सिलाई लगा लेंगे और बहुत ही आसान तरीके से आपकी सिलाई हो जाएगी। तो देखिए सिलाई लगा ली मैंने, तो इस तरीके से अब सिलाई लगा ली, ये रेडी हो गया। आप चाहें तो इसको ऐसे भी यूज कर सकते हैं। यदि आप इसकी कटिंग नहीं करना चाहते हैं ना, तो आप ऐसे भी इसको यूज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे देखिए हमको पट्टियों को कट करना है, तो जितनी बारीक पट्टी आप यहाँ पे कट कर सकते हैं तो उतनी पतली आप पट्टी कट कर लीजिए। बस आपको ध्यान रखना है कि ये देखिए थोड़ा सा कपड़ा बस हमको छोड़ना है, जिससे कि जो हमारी सिलाइयाँ हैं वो ना कटें। और इस तरीके से देखिए बस पतली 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 जितनी पतली पट्टी का आप कट कर सकते हैं उतनी पतली आप कर लीजिए। तो बहुत ही आसान है, बस आप देखिए धूप पे बैठ के इसको आराम से कट कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक लाइन कितनी जल्दी कट हो गई। अब ये दूसरी वाली लाइन भी कट कर लीजिए। और यहाँ पे मैंने देखिए पट्टी की जो चौड़ाई थी वो तीन इंच रखी थी, जिससे कि ये ना हमारा बहुत ही मुलायम सा बन के रेडी होगा। तो यहाँ पे जो पट्टी की जो चौड़ाई है वो आपको तीन इंच ही रखनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी बन के रेडी नहीं हुआ है, पर बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में अभी। तो ये देखिए अभी मैंने इतनी पट्टियाँ कट कर ली हैं, तो बहुत ही अच्छा सा लुक आ रहा है इसका कटिंग करने के बाद। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको पहले मैं पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको मैं इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कटिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से ये रेडी हुआ है और इतना अच्छा लग रहा है ना देखने में। ये देखिए बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मुलायम है, बहुत ही अच्छा बन के रेडी हुआ है। तो आपके पास भी देखिए कोई पुराना लोवर है, कोई भी पुराना देखिए स्वेटर है, तो आप ज़रूर बनाइएगा। और जैसे मैंने बनाया है इस ट्रिक से, तो उसी ट्रिक से आप इसको बना के रेडी करिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा बनेगा।
आज की वीडियो देखिए आपको कैसी लगी है, कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करिएगा। और चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये डोरमेट कैसा बना है कमेंट करके ना आप ज़रूर बताना। और बहुत ही अच्छा बना है फ्रेंड्स, अच्छा लगा है तो आप भी बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलते हैं जल्दी एक नए वीडियो में नए आइडिया के साथ। Thank you.